इट्स आज की क्लास है इंग्लिश की और इंग्लिश की क्लास में आज पढ़ेंगे Capital I, Small I, I for ice cream, draw करेंगे और color करेंगे Capital J, Small J, J for jug, draw and color Capital K, Small K, K for kite, draw and color Capital L, Small L, L for lamp, draw and color So let's start इंग्लिश की क्लास शुरू करते हैं इंग्लिश की क्लास में इससे पहले की क्लास में हमने पढ़ा है A for apple, B for ball, C for cat, D for doll E for egg, F for fish, G for gun, H for house यह हमने इससे पहले की क्लास पर पढ़ा है आज हम पढ़ेंगे I, J, K, L तो सबसे पहले I, Capital I Sleeping Line, Standing Line, Sleeping Line This is I, फिर जे करते हैं dot इसको मिलाया, इसको मिलाया और standing line यह बन गया I, Small I, Standing Line and dot This is Small I, I for ice cream बच्चो की favorite ice cream तो हम लोग बनाएंगे ice cream Ice cream के लिए हमें three dots बनाने हैं और इसको मिलाना है इधर से ऐसे और ice cream का कून बन गया अब इस पे ice cream strawberry, black forest, chocolate and cherry on the top और अब ice cream कून को थोड़ा सा design कर दिया तो यह क्या बना I for ice cream इसे अभी हम लोग color भी करेंगे capital I, small I, I for ice cream अब हम हमने ice cream बनाया triangle और circle से अब हम लोग बनाएंगे J पहले करेंगे capital J capital J के लिए सबसे पहले sleeping line, standing line and left side में curve sleeping line, standing line and left side में curve यह क्या बन गया J, capital J और small J कैसे बनता है sleeping line को हटा देंगे और सिर्फ standing line और curve और उपर बिंदी sleeping line को हटा देंगे standing line and curve और उपर बिंदी यह है small J और यह है capital J अब J for क्या होता है J for होता है जक तो जक के लिए पहले हम C, ultra C और सीधा C लिखेंगे ठीक है इसके उपर एक oval बनाएंगे और इसके उपर एक circle बनाएंगे ओके अब इधर से ले गए जब में यहाँ पर पानी निकालने के लिए अधर से और यह अब जब में होता है handle handle के जैसे years होते है न E for years वैसे बनाएंगे तो यह क्या हो गया जग J for jug जग में क्या भरेंगे J for juice भर देंगे तो J for jug J for juice तो बना लिए आप लोगों ने जग अब चली चलते है के के standing line पहले capital लिखेंगे standing line और इस तरह से हो गया के standing line तेड़ी line तेड़ी line यह हो गया capital K small K भी बिल्कुल ऐसा ही होता है standing line इस तरह से होता है small K size इसका छोटा हो जाता है यह तो small K हो गया K for क्या होता है बच्चो की favorite होती है K for kite kite के लिए हमें बनाना है पहले एक triangle का shape देना है ओके यह हो गया diamond का shape shapes आपने तयार की होंगे यह diamond अब इसको बीच से बाट करके बना दिया triangle और फिर इसको भी बीच से एक पार्ट पार्ट देंगे पूरा यह diamond की तरह बना पर यह क्या है K for kite kite में होता है यहाँ पर धागा तो क्या हमने क्या बनाया K for बहुत ही simple तरीके से बनाया K for kite kite को कौन उड़ाएगा K for king K for king K for kite kite को राजा उड़ाते हैं उड़ाएंगे ठीक है तो यह हो गया K अब चलते हैं L सबसे simple होता है L लिखना Standing line, sleeping line Capital L Standing line, sleeping line Capital L Small L Only standing line Very simple L is very simple Capital L, L for lamp Lamp जो हम लोग रात में जलाते हैं तो सबसे पहले Lamp बनाने के लिए एक sleeping line कीच लिजे और इसमें थोड़ा सा कर्ब बना दीजे और यह बना दीजे ऐसे ओके इसको थोड़ा सा डिवाइड करते हैं अब Lamp में Bulb और यहां होता है Lamp का Wire और यह होता है Lamp का Stand और इसके अंदर से जाता है Wire यह बन गया L for Lamp बहुत ही सिंपल तरीके से यह हमने बनाया Curve Rectangle Standing Line से हमने बनाया इसको और यह Oval, Half, Oval, Half Circle से तो L for Lamp अब चली अब हम लोग कलर करते हैं फटा-फट से सबसे पहले Ice Cream का कौन करेंगे Orange और यल्लो से तो Orange की Line हलकी हलकी दे दीजे और यल्लो से इसको पूरा फिल कर दीजे Ice Cream बच्चों का फेवरेट होता है तो I for क्या होता है Ice Cream, Ice Cream, यल्लो यल्लो आइस क्रीम यह होगे Ice Cream का कौन अब इसको भी कर देते हैं ऐसे ही अब हम अलग-अलग कलर की Ice Cream बनाएंगे अलग-अलग फ्लेवर की सबसे पहले बनाते हैं चॉकलेट आइस क्रीम तो चॉकलेट आइस क्रीम होगी ब्राउन इसमें भी बना देते हैं चॉकलेट आइस क्रीम अब बनाते हैं स्ट्रॉवेरी आइस क्रीम पिंक तो पिंक से बनेगा स्ट्रॉवेरी अब बनाएंगे मैंगो आइस कोई यलो और उपर चेड़ी रेट कलर यह हो गई आईस क्रीम आई फॉर आईस क्रीम यह है कापिटल आई एंड दिस इस स्मॉल आई ओके अब चलते हैं जे फॉर जग में जग बनाते हैं हम ब्राउन एंड गोल्डन कलर से तो सबसे पहले ब्राउन कलर से हाफ में इसको कलर कर लीजिए अब गोल्डन की जगा आप चाहें तो लाइट ब्राउन भी ले सकते हैं जे फॉर क्या बना रहे हैं हम जग जग में डालेंगे जे फॉर जूस तो जे फॉर होता है जग जे फॉर होता है जूस और आपको इसको लिखना भी और कलर भी करना है अब इसका हैंडल कर देंगे ब्राउन और ड्रॉ करने का हमने एकदम आसान तरीका बनाया है शेप से हम लोग ड्रॉ करते हैं योग्या जे फॉर जग यह है कैपिटल जे यह है स्मॉल जे अब चलते हैं के फॉर काइट पर तो काइट तो बच्चों की फेवरिट है और बहुत कलर कलर की अच्छी लगती है तो अच्छे अच्छे से कलर्ट निकालते हैं ग्रीन ब्लू औरेंज एंड डार्क ब्लू तो सबसे पहले उपर कर देते हैं डार्क ब्लू और नीचे कर देते हैं पिंक करते हैं अब इदा कर देते हैं परपल और उपर कर देते हैं और इंज यह बन गया के फॉर काइट और के फॉर किंग भी होता है अब क्या करेंगे एल फॉर लैंप चलिए अब लैंप करते हैं लैंप को करेंगे करेंगे स्काइब्लू कलर और स्काइब्लू के साथ अच्छा करेंगा मजएंडा कलर ठीक है आप लोग भी साथ में करते चाहिए और रोज क्लास करिए तो सारी पढ़ाई एक साथ हो जाएगी कलर ड्रॉव एंड लिखना तीनों चीज़े हम लोग साथ में सीख लेंगे चैनल के सब्सकाइब बटन को क्लिक कर लिजेगा तो मेरी रोज की क्लास की अपडेट आपको मिल जाएगी रोज क्लास करने से आपकी पढ़ाई भी कम्प्लीट हो जाएगी आप बल्प को कर देते हैं यलो ओक्या और इसका स्टैंड कर देते हैं यह मजण डाओ ठीक बन गया लैम्प एल फोर लैम्प आज हमने क्या क्या पढ़ा फिर से रिवीजन करते हैं फटा फट से आई फॉर हैस क्रेम में क एपितल इवी जेफ और जगक कैपितल जे स्पहल रिवीजे के फॉर कायट ड़ेस माल के एल फॉर लैम्प कैपितल लेस्ट गेफि़टल बड़ेस 이후 झाल झाल